आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक्चुअली दोस्तों मैं बाहर था, आज ही लखनऊ आया हूं। मैंने सोचा था स्मार्ट बोर्ड पे बनाऊंगा लेक्चर, भले ही लेट से बनाऊं। जब मैंने ये खबर सुनी तो मेरा बहुत दिमाग खराब हुआ और मतलब मैं क्या ही बोलूं। अब वही बात है ना कि अनटिल प्रूवन गिल्टी, तो कानून जब तक सजा नहीं देता तब तक हम किसी को कुछ बोल नहीं सकते। लेकिन हम सबको पता है, आप भी समझदार है कि सच क्या है। हम बात करेंगे Prajwal Revanna sexual harassment case, जो कि बहुत बड़ा sex scandal केस है, देश का सबसे बड़ा sex scandal, कर्नाटक का तो सबसे बड़ा ही है। बड़ी बात पता है क्या है, एच डी देवेगौड़ा आप जानते हैं? H D Deve Gowda prime minister है ना, 1996 से लेकर 1997, उनके पोते हैं। एच डी कुमार स्वामी चाचा जी हैं, खुद ये एमपी हैं, दो इनके परिवार के फॉर्मर सीएम। अब आप एक चीज बताइए, इतना बड़ा पॉलिटिकल परिवार, आपको पता चले कि इस कहानी में सब विलन है। जब इस दुनिया में सब बुरा ही काम करेंगे तो अच्छा कौन करेगा? हीरो को तो जन्म लेना ही पड़ेगा ना। इसीलिए साउथ की मूवीज में बहुत तालियां मारते हैं, क्योंकि इन सब विलन में एक हीरो आता है जो सबको बचा लेता है। लेकिन यहां पे कौन हीरो है? इतना सब कुछ होने के बावजूद प्रज्वल रेवन्ना इस इंसान के ऊपर, ये चला गया जर्मनी और पता नहीं समय यूरोप के कहां। चलो ठीक है, तुमने कहा कि ये सब झूठा है, मान लिया झूठा है। परिवार कह रहा है कि फर्जी में वीडियो जो है वो फैलाया जा रहा है, ये भी मान लिया, तो करो कानून का सामना। क्यों भाग गए? भागना क्या दिखाता है कि कहीं ना कहीं क्या, कहीं ना कहीं क्या पूरे गड़बड़ हो। 24 अप्रैल को पेन ड्राइव लीक हुई। जेडीएस जो वैसे इस समय काफी स्ट्रगल कर रही है, तो जेडीएस जो है कर्नाटक में घर घर भाटी पेन ड्राइव है, जिसमें 3000 के करीब ऐसे वीडियोस मिले जिसको आप देखिए, मैंने तो देखे नहीं है, लेकिन अगर आप समझो तो वो वीडियो जो आप शर्मसार हो जाए इंसानियत। सैकड़ों महिला, कहा जा रहा है कि 300 के करीब महिला, कोई किसी को भी नहीं छोड़ा, बच्चा बूढ़ा औरत सब गए। ऐसी ऐसी खौफनाक कहानियां सामने आती हैं। घर की नौकरानी, जो नौकरानियां थी वहां पे जो नौकर बोलता था भैया समझ लो साहब आ गए हैं, डर जाती थी साहब को देख के, प्रज्वल रेवन्ना को देख के। एक नौकरानी बताती है कि कई बार ऐसा होता था कि मसाज करने पर ये जो नौकर होता था उनकी बेटियों को बुलाता था, कमरा बंद कर लेता था, अपना प्राइवेट पार्ट टच करवाता था। नौकरानी कोई काम कर रही है, एक नौकरानी बता दी कि मेरे कपड़े स्टोर रूम में उसने उतारे और मेरे साथ गलत काम किया। एक ने बताया कि हम किचन में काम कर रहे थे, वहां से पीछे से इसने आके हमको पकड़ लिया। एक तो भाई आप ये समझिए कि काफी उम्र दराज महिला, वो भीख मांग रही है इनसे कि मत करो, छोड़ दो भगवान के लिए, मैंने तुम्हारे, तुम्हारे पिताजी, तुम्हारे दादाजी सबको सर्व किया है। ऐसे वीडियो में बोला जा रहा है। लेकिन प्रज्वल रेवन्ना जो है वो कह रहा है कि ये सब गलत है और ये सब मॉब्ड हैं। इनके जो पिताजी वो भी लपेटे में आए हैं, बोला कि पांच साल पुराने वीडियोस हैं ये। तो सेक्सुअल एक्ट्स कुछ ऐसे हैं हसन में, जो कि कर्नाटक में एक शहर है, बहुत खतरनाक, उसी कंस्टिट्यूएंसी से ही चुनाव लड़ता है। तो आप ये समझिए कि Deve Gowda, former Karnataka chief minister H D Kumaraswamy और उनके बड़े भाई H D Revanna, political supremacy के लिए टसल जो है वो शुरू हो चुकी है, समझ रहे हो। तो यहां पे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है प्रज्वल रेवन्ना, आप बताइए डेंजरस है। एसआईटी तुरंत आनन फानन में स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम जो है वो बनाई गई और एसआईटी गठित की गई। एसआईटी से एक दिन पहले लुफ्थांसा में सवार हुए, जर्मनी चले गए, पता नहीं कहां गया ये, कौन से शहर में रह रहा है। यहां पे स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम ने यह बताया है कि sex scandal जो हुआ है 24 घंटे के अंदर अंदर आपको आना है, क्वेश्चनिंग होगी आपके ऊपर, सात दिन, सेवन डेज आपके पास है। अब प्रज्वल रेवन्ना ने सोशल मीडिया पे बोला कि मैं बैंगलोर में नहीं हूं, इंक्वायरी अटेंड नहीं कर सकता, मैंने सीआईडी बैंगलोर से बात की है अपने एडवोकेट के थ्रू, सच्चाई की विजय होगी। और ऐसा बोला जा रहा है कि अभी जर्मनी है, बंगलुरु से 28 अप्रैल। अब मुझे एक बात बताइए, इतना बड़ा स्कैंडल, इतना कुछ आ गया, हो सकता है प्रज्वल रेवन्ना बेकसूर हो सकता है। मैंने क्या बताया कि अनटिल प्रूवन गिल्टी, बट हर कोई समझदार है, एवरीबडी is, सबको पता है क्या सच्चाई है। तो क्या यहां पे सरकार को रोकना नहीं चाहिए था? कैसे चले गए जर्मनी? वहीं पे एयरपोर्ट पे ही जब आप इतने बड़े, अब यही भारत में तो दिक्कत है, ये दिक्कत बहुत बड़ी है, फालतू तारीफ करने का कोई फायदा नहीं है, समझ रहे हो, अपने फ्लॉज को पहचानो, ये बहुत बड़ी दिक्कत है कि आप इतने बड़े क्राइम करके, अरे जरा सा भी आपके ऊपर आरोप लगाओ ना, सबसे पहले सरकार को आप नहीं जा सकते छोड़ के। ऐसे भी क्या, ऐसे, इतना भी क्या है कि इतना कुछ होने के बावजूद, इतनी वीडियो सर्कुलेट होने के बावजूद, आप ये समझिए कि सब क्लीन चिट भाग गए बाहर, ये चीज है। और अगर इनको सजा भी हो जाती है तो क्या ही होता है, जेल में भी बढ़िया ही कटता है इनका सब कुछ। सजा होगी बस हम वहां तक देखते हैं, पिक्चर खत्म, पिक्चर तो अब शुरू है। जेल में भी आराम से कितने लोगों का साम्राज्य चलता है, सबको पता, किसी से छुपा थोड़ी ना है। अतीक अहमद जो था वो जेल के अंदर से धमका देता था, वो जेल कुछ तो जेल से बाहर ही नहीं आना चाहते। जेल में भी सब होता है, पैसा है तो सब है।
क्या है, क्या हो रहा है, काहे का, कहाँ का रामराज हम बचा, बसा रहे हैं। रामराज से याद है रामायण का अगला सेशन परसों आएगा, ठीक है। तो कहाँ का हम रामराज्य बसा रहे हैं ये हमको खुद ही समझना पड़ेगा। नाच तो लिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है, मंदिर बन गया, सब हो गया, बट कर क्या रहे हैं हम? अपने अंदर के राम को भी जगा लो थोड़ा, रावण को यहाँ पे जगा रहे हैं अपने अंदर के, तो ये सब तो रावण के ही लक्षण है। तो प्रज्वल रेवन्ना ने बोला कि हमने एसआईटी को अपना जवाब भेज दिया है। लॉयर अरुण जी ने बोला कि प्रज्वल रेवन्ना मेरे क्लाइंट हैं, ये भारत में नहीं है, और इनको जो नोटिस है उनके बारे में हमने इन्फॉर्म कर दिया है। मेरे क्लाइंट जो है वो कह रहे हैं कि सात दिन हमको चाहिए बेंगलुरु में आने के लिए, और उसके बाद मैं इन्वेस्टिगेटर्स के खिलाफ, इन्वेस्टिगेटर्स के आगे प्रस्तुत होऊंगा। अच्छी बात है, वो आना चाहिए भाई, उनको जाना ही नहीं चाहिए था पहली बात तो, ठीक है। तो मैं वही बता रहा हूँ कि सात दिन के अंदर, सात दिन का बस टाइम दे दीजिए, ये बोला गया है। प्रज्वल रेवन्ना ने बोला कि सच्चाई की जीत होगी। प्रज्वल रेवन्ना के पिताजी और एमएलए एच डी रेवन्ना ने बोला है कि मैं इन्वेस्टिगेशन के लिए तैयार हूं, जो भी मेरे पर आरोप लगाए गए हैं ये पॉलिटिक्स है सरासर, और यहाँ पे हम जो भी कंसिक्वेंसेस होगा हमको सजा अगर मिलेगी, अगर हम गलत है तो हम जाएंगे। और बोला कि इस पूरी पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स है, बिल्कुल है, बिल्कुल है पॉलिटिक्स। अब आप ये समझिए कि एक दिन पहले एम, जो इतने एमएमएस आ गए हैं, लेकिन आपको ये देखिए, आप सब कुछ साइड में, वो तो एमएमएस तो है ना, अरे आप रखो साइड में, पॉलिटिक्स है, कौन क्या कह रहा है, प्रियंका गांधी ने क्या बोल दिया, नरेंद्र मोदी ने क्या बोल दिया, खैर नरेंद्र मोदी अभी तक चुप है, उनको बोलना चाहिए वैसे, ठीक है, और हर चीज में मोदी जी को घसीटना भी ठीक नहीं है, लेकिन हाँ ये बात बिल्कुल सच्चाई है। देखिए यहां मैंने क्या बताया आपको, यहाँ पे सब विलन है, बीजेपी से लेकर कांग्रेस तक एवरीबॉडी इज विलन. जहां पे पॉलिटिकल, यही एक आरोप पिछले साल एक बीजेपी लीडर ने लगाया था, लेकिन तब तो यहां बोला गया है कि बिल्कुल मेरा बेटा जो है वो इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करेगा, एकदम ज्वाइन करेगा। अब हम बात करते हैं कि आखिरकार ये सब कैसे हुआ, how it is it has unfolded. तो अब सबसे पहले आपको समझना, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि आखिर ये केस क्या है, और जब तक आप ये समझेंगे नहीं ना तब तक, मतलब पहले देखिए समझ तो सभी गए होंगे, है ना, आप सबने वीडियो में थोड़ा लेट हुआ हूं, बट कोई बात नहीं। देखिए यहां पे जो ये पॉलिटिकल फैमिली है रेवन्ना की, ये बहुत ही बड़ी फैमिली है। तो इसका एक आपत्तिजनक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। अब इसमें वो महिलाओं के साथ गलत हरकत करते देखे, देखा जा सकता है। हालांकि उस समय प्रज्वल रेवन्ना ने बोला था कि ये मॉफ्ड है, मतलब इसमें किसी और की फोटो है, ये मैं नहीं हूं, मतलब कोई और कर रहा है और मेरी फोटो चिपका दी। 26 अप्रैल को हसन में वोटिंग खत्म होगी, ठीक है, क्योंकि इसके एक दिन पहले 25 अप्रैल को जो है वो हुआ। अब देखिए 26 अप्रैल को वोटिंग के दिन, एक दिन बाद आया, 26 अप्रैल जैसे ही अपनी सीट पर वोट डालने गया ये, तो तुरंत कर्नाटक की जो सिद्धारमैया सरकार उसने एसआईटी बना दी गई, एसआईटी का गठन किया और एसआईटी बनाने का फैसला राज्य महिला आयोग की सिफारिश के बाद ही आया था। ठीक है, अब आरोप है कि जो सेक्स स्कैंडल आया है इसमें एक वीडियो को कथित तौर पर सांसद ने ही शूट किया था। यहां पे कुछ ये भी आरोप है कि सांसद ने, यही रेवन्ना ने खुद ही वीडियो शूट किया। वीडियो क्यों शूट किया भाई? ऐसा होता है ना कि कई बार आप मुंह बंद करवाना चाहते हो कि ज्यादा बोलोगे तो वीडियो लीक कर देंगे, राइट। अब इसके बाद एक महिला ने रविवार को प्रज्वल रेवन्ना पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया। देखिए वीडियोस तो बहुत सारे हैं, बट सबसे बड़ा सवाल है कि अभी तक एक भी महिला इसमें सामने नहीं आई, एक भी महिला। देखिए ये कोई बहुत ही हाई फाई महिला नहीं है, ये कुछ गरीब हैं, कुछ बहुत ही गरीब हैं, कुछ तो नौकर या। अब प्रॉब्लम ये है कि डरते हैं लोग कि भाई इतनी बड़ी पॉलिटिकल फैमिली है और ये लोग डरा के भी रखते हैं, बट देखिए कानून से ऊपर कोई नहीं है, सब नपेंगे। तो आरोप लगाते हुए इनके खिलाफ होले नरसीपुर में पुलिस स्टेशन में वहां पे मामला दर्ज कराया। तो आरोप लगाया कि 2019 से लेकर 2020 में बहुत बार उनका यौन शोषण किया गया। यह भी दावा किया कि प्रज्वल रेवन्ना ने वीडियो कॉल पर उनकी बेटी के साथ दुर्व्यवहार किया, अश्लील बातचीत की और बोला कि जो पिता एच डी रेवन्ना है उनकी पत्नी की गैर मौजूदगी में भी उनका यौन उत्पीड़न होता था, उनके परिवार के अन्य सदस्यों को भी जान के खतरा, ये चीज है। अब बीजेपी नेता देवराजे गौड़ा 2023 में विधानसभा चुनाव में यहां से यहां पे होले नरसीपुरा के उम्मीदवार थे वो, उन्होंने भी दावा किया था पिछले साल दिसंबर। देखिए ऐसा कहा जा रहा है, सबको पता था, ये सबको पता था, बस वीडियो पब्लिक नहीं हुई थी। हर किसी को पता था कि प्रज्वल, बातें फैल जाती है, प्रज्वल रेवन्ना कैसा है, ऐसा भी कथित तौर पर कहा जा रहा है, किसकी कैसी इमेज है, क्या करता है, ये सबको आइडिया था। तो जब सबको आइडिया था तो कैसे ये बाहर जा सकता है, बात यह है। तो चिट्ठी लिखकर प्रज्वल रेवन्ना ने एच डी देवेगौड़ा परिवार के खिलाफ गंभीर आरोप लगाए थे। उस समय दावा किया था कि एक पेनड्राइव मिली है, इसमें तीन हजार वीडियो हैं। इन वीडियो के क्लिप के जरिए महिलाओं को ब्लैकमेल किया जाता था ताकि उन्हें लगातार सेक्सुअल एक्टिव के सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए मजबूर किया जा सके। देवराज गौड़ा कहते हैं कि अगर हम जेडीएस के साथ गठबंधन करते हैं और हम लोकसभा चुनाव के लिए हासन में जेडीएस उम्मीदवार को नामांकित करते हैं तो इन वीडियो का हमारे खिलाफ ब्रह्मास्त्र के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। इस तरह हम पर दाग लग जाएगा कि हमने ऐसे परिवार के साथ गठबंधन किया जिसके सदस्यों पर बलात्कार के आरोप है। ये राष्ट्रीय स्तर पर हमारी पार्टी के छवि के लिए बड़ा झटका, और यही एग्जैक्टली हो रहा है। ये बोल दिया था पहले।
अब प्रज्वल रेवन्ना ने तैतीस साल का है ये, इसने क्या बोला, खारिज किया, इसने कहा कि नहीं मुझे बदनाम करने का साजिश है ये, है ना, और ऐसा कुछ नहीं है। बीजेपी का क्या स्टैंड है? अब जेडीएस बीजेपी के बीच राजनीतिक झगड़ा हो गया, पहले तो गठबंधन था, सेक्स टेप को लेकर विवाद में आ गई ये जो जेडीएस है। तो बीजेपी के प्रवेश प्रवक्ता ने प्रकाश ने कहा कि एक पार्टी के रूप में हमारा वीडियो से कोई लेना देना नहीं है, ना ही हमें प्रज्वल रेवन्ना से जुड़े कथित सेक्स स्कैंडल के राज्य सरकार के घोषित एसआईटी जांच पर कोई टिप्पणी करनी है। जेडीएस ने क्या बोला है? एचडी कुमार स्वामी ने कहा है, इन्होंने अच्छा एक स्टैंड लिया है, जिसने भी ये काम किया उसे माफ करने का कोई सवाल ही नहीं है। जेडीएस के जो शरणगौड़ा कांडकुर, उन्होंने प्रज्वल रेवन्ना को निलंबित करने की मांग की। यानी कि जो देखिए फैमिली तो वैसे ही आपको पता है कि फैमिली में दो, दो बेटे हैं, ये आपस में ही लड़ रहे हैं, फैमिली में भी स्प्लिट है बहुत ज्यादा जेडीएस की। और अभी यहां पे खुले तौर पे सामने अब ये, ये एक हथियार तो मिल गया, पॉलिटिक्स तो तगड़ी होगी। तो यहां पे जो भाई देखिए you know political space में हर किसी को पता है, और चाहे जो भी हो, खराब इंसान के साथ कोई काम नहीं करना चाहता है। तो यहां पे यह भी बोला गया है कि अगर भाई इनके ऊपर आरोप लगे तो ये इस्तीफा दे, है ना। जेडीएस को इस वीडियो से शर्मिंदा होना पड़ा है, ये आपकी और आपकी पार्टी दोनों की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाता है। कांग्रेस ने क्या कहा? कांग्रेस ने बीजेपी के नाना निशाना साधा है। पार्टी का आरोप है कि बीजेपी ने कथित सेक्स क्लिप पर विवाद के बीच प्रज्वल रेवन्ना को देश से भगाने में मदद की। अब यहां पे एक मैं चीज आपको बताना चाहता हूं, अमित बीजेपी ने क्या बोला? अमित शाह ने कहा है कि भाई देखो एक बात बताओ कि किसकी कर्नाटक में सरकार है, जो कि सही बात है, लॉ एंड ऑर्डर तो स्टेट का सब्जेक्ट है, तो कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार है, कांग्रेस ने ही उसको भगाया, कांग्रेस अब कांग्रेस हम पे कैसे ये आरोप लगा सकती है? मैंने वही आपको बताया ना कि इस हमाम में सभी नंगे हैं, आप समझ सकते हो, एवरीवन। तो ये चीज है। अब देखिए सबसे बड़ी बात जो बोली जा रही है कि आखिरकार किसने वीडियो लीक किया है? ये वीडियो लीक किया है रेवन्ना के नौकर ने, रेवन्ना के ड्राइवर ने, सॉरी रेवन्ना के ड्राइवर जो है वो इसके साथ काम करता था काफी समय तक, सात साल तक, और सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का इसको, इसके, इसका, इसके पास सब कुछ था। तो अब हुआ क्या कि जब प्रज्वल रेवन्ना कुछ बात पे मतभेद हुआ, सात साल तक काम किया, फिर जॉब छोड़ दी ड्राइवर ने। ड्राइवर फिर धमकाने लगा कि मेरे पास वीडियो है, मैं तुमको तुम्हारा वीडियो जो है वो लीक कर दूंगा, मेरे पास पेन ड्राइव है तुम्हारी। अब ड्राइवर की तेरह एकड़ की जमीन है, ड्राइवर का यह भी आरोप है कि प्रज्वल रेवन्ना उस जमीन पे इसकी नजर थी, तो मुझे और मेरी मां को इसने किडनैप भी किया था।
तो ये हुआ है पूरा का पूरा मामला। लेकिन दोस्तों एक दिन पहले वीडियो वायरल, पॉलिटिक्स तो है ही है, लेकिन आप किस पे भरोसा करेंगे? कौन इन महिलाओं की बात सुनेगा? बात ही है। तो अब इंसाफ तो चाहिए, चाहे जो भी हो। रेवन्ना आएंगे नहीं आएंगे वो तो बाद में पता चलेगा, गिल्टी है नहीं है, लेकिन जो आरोप लगना बहुत ही गंभीर है। तो ये पूरी खबर थी। आप ये समझिए कि ढेरों एमएमएस मिले हैं, बहुत सारी औरतों के साथ शोषण हुआ। अब यहाँ पे रेवन्ना फैमिली यही कह रही कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है, और हम वापस आएंगे, ठीक करेंगे, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। और यहाँ पे लेकिन जो वीडियो है वो तो कुछ और ही कहते हैं, तो देखेंगे आगे क्या होता है। Thank you so much.